हेलो गाइस टेक्स सुविधा यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और आप देख रहें दे इंडियन सेड़प वर सीजन 2 का शोकेसिंग वीडियो अब आज की जो वीडियो है वो सिफ वेल्यू फॉर मनी के बारे में बात करें मतलब कि हम सिफ वह सेड़प दिखाएंगे जो की वेल्यू फॉर मनी के अंदर फॉल करते हैं लेकिन उससे पहले मैं चाहूँआ कि अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हो दे इंडियन सेड़प वर्स के रिजर्ट को लेकर या फिर और भी आप टेक वीडियो देखना चाहते तो मेरे चैन सेड़प वो आ रही है अवतार सिंक की तरफ से तो इनके PC के स्पेक्स कुछ इस तरीके से है प्रोस्टर है इनका Intel Core i5 6400 ग्राफिक्स काड है इनके पास NVIDIA का GTX 1060 OC वही अगर मदरबोर्ड की बात की चाहते तो इनके पास है बायो स्टार का H110MH Pro RAM है इनके पास Xeon 4 का DDR4 जो की टोटल 16GB है यानि की 8GB की 2 sticks है वही अगर power supply की बात की जा तो वो है हंट की 450W की हाला कि यह पहली बार मैं नाम सुन रहा हूं हंट की कौन सा ब्रेंड है अगर hard drive की बात की तो इनके पास WD Blue की 2TB की hard drive है और साथी में Samsung की 500GB की hard drive है वही अगर SSD की बात की जा तो इनके पास A data की 240GB की SSD है cooler है इनका chipronics का diffuser X500 वही अगर case की बात की जाए तो वह है circle का Phoenix वही keyboard इनका है magic wings M200 mouse इनका है magic eagle MS672 headphone है इनका cosmic byte का GS410 तो यही है इनका setup अब अगर इनके desk setup की बात की जाए तो वह काफी neat and clean है भले इनका table छोड़ा से है but cable आपको ज्यादा यहाँ पे इन्होंने यह काम मतलब अच्छे से किया हुआ है cables properly routed है और यार कसम से मतलब यह जो red fiery accent है इनके पूरे desktop का मतलब team AMD full तरीके से हाला कि इनका AMD का product एक भी नहीं है but पूरा एकदम red accent है तो काफी cool look दे रहा है एकदम futuristic लग रहा है जाफिर ऐसा लग रहा है कि इनके PC के यह काफी अच्छा सा decent setup है value for money तो है ही अब बढ़ते हमारे next setup के उपर जो की आ रहा है दीबा पॉम मित्र की तरफ से तो processor में है इनके पास ryzen 5 1600x cooler है इनके पास cooler master का hyper h4 10r RAM है इनके पास 8 data का xpg जो की 2400 mhz पे clocked है और 8 GB की 2 sticks है motherboard है इनके पास gigabyte का AP 350 gaming 3 कोई hard drive की बात की है तो इनके पास seagate बाराकूड है 1TB की SSD इनके पास samsung evo 860 250GB वाली है power supply इनके पास ntech 750W का है जो की 80 plus gold है वही अगर graphics card की बात की जा तो इनके पास sapphire का triax r9290x है monitor इनके पास dell का s2216H है वही mouse की बात ही जा तो इनके पास cosmic byte का pulsar है keyboard इनके पास red gear का mk881 इनके पास xbox 360 controller भी है headset इनका red gear का health fury 7.1 cabinet इनका circle का CC 821 prime मतलब की पास fan वाल है अब अगर इनके setup की बात किया तो इन्होंने भी अपने setup को काफी neat and clean रखा हुआ है और वही बात है जितने भी मतलब अब लोग cloth use करें न अपने table पे उनको मैं एक ही सला दिना चाहूंगा की आप vinyl sheet ले सकते यार वह बहुत ही better दिखे और कासी convenient भी रहता है आजकल के जमाने में तो वह मतलब amazon पे आपको बहुत ही सस्ते मिल जाएगा अब अगर cable management की बात की जाए तो यार cable management ज्यादा कुछ हम expect कर नहीं सकते थे क्योंकि इस case के अंदर मतलब कि यार आपको power supply का shroud नहीं मिलता है उपर से यह पूरा जो case है पुरा congested हो गया hard drive से भर गया है फिर graphics card CPU cooler और इतना बड़ा power supply उसके साथ में इसके इतने सारे wires ट्रियार को cable management के लिए इनको हम मतलब यहाँ पे कुछ बोल राउटेड नहीं है और motherboard का 24-pin वाला cable मतलब वो तो बराबर राउटेड है तो मतलब है cable management पर यह थोड़ा और better कर सकते थी ज्यादा तो expect नहीं कर सकते पर definitely है थोड़ा और better कर सकते थी तो अब बढ़ते है हमारे next setup के उपर जो की आ रहा है धुरूविल परमार की तरफ से तो processor में इनके पास Ryzen 3 2200G, RAM है इनके पास Corsair Vengeance 8GB जो की 3000MHz पर clocked है, वही 500GB की इनके पास hard drive है, Nighthawk का RGB gaming keyboard है, Red Gear का gaming mouse है, Samsung का 19-inch IPS panel align के पास monitor है, case के अगर बात की जा तो इनके पास Cooler Master का MB Light 5 RGB है, वही motherboard है इनका GIGABYT का B450M Pro VDH gaming और Flipkart Smart Buy का headphone है इनके पास तो अब अगर इनके setup की बात की जा तो इनके भी setup एकदम neat and clean है और वही बात है कि cloth use के हुआ इनके टेबल में, बट यार विनायल शीट आज की जमाने में आपको सस्ते में Amazon पे मतलब आसानी से मिल जाएगा, बट यार फिर भी मतलब पैसे अगर नहीं लग रहे है और फिर है वही अगर PC के अंदर की cable management की बात की जा है तो वह भी इन्होंने ठीक ठाक किया हुआ हाला कि थोड़ा और better कर सकते थे बट ठीक ठाक किया हुआ है वही अगर benchmark score की बात की जा है तो इनका जो विगा 8 integrated GPU है वो 1113 points को score करता है और आ एक्स्ट्रीम settings में नहीं वो medium settings पे किया हुआ है extreme settings पे करते तो probably 600 या फिर 7 max to max 650 के आसपास आता तो अब बढ़ते है मारी next setup के उपर तो अगली setup आ रही है निखिल शा की तरफ से और इनके PC के specs कुछ इस तरीके से CPU इनका Intel का Core i580 600K जिसको इन्होंने 4.8 GHz पे clock करके रखा हुआ है इस CPU को cool रखने के लिए उन्ह Electrix D40 जो की 3000 MHz पे clocked है power supply इनके पास Seasonic है जो की 650W deliver करता है और 80 Plus Bronze है वही अगर storage की बात की जाए तो इनके पास 250GB की SSD है जो की Samsung 860EV हो है वही 1TB की इनके पास WD Purple की hard drive है और फिर 1TB और Seagate की hard drive है फिर बाद में 1TB और Toshiba की hard drive है तो इन्होंने hard drive बहुत सारा इस्तमाल क 3TB वही अगर case की बात की जाए तो इनके पास case है NZXT का Phantom 530, monitor है इनका LG का 22MP68VQ और वही अगर इनके keyboard और mouse की बात की जाए तो वह eyeball का एक combo है जो की wireless है, speaker इनका Philips का SP8000B है और तो बस यही है इनका setup, अब अगर इनके setup की बात की है तो इनका setup यह वह काफी neat and clean है क्योंकि wires आपको बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे और इनका जो keyboard और mouse है वो भी wireless है, वही जैसे कि आप देख सकतों कि यह setup wars का वीडियो देख रहे है जो की अभिशेक भाई की तरफ से है, बाकि अगर cable management की बात की है तो इनका setup बहुत ही जादा sexy दिख रहा है, तो अब इसे के साब हमारे last setup के उपर जो की आ रहा है साहिल मान की तरफ से, तो इनका CPU है Ryzen 5 2600, motherboard है इनका MSI का B450 Gaming Pro Carbon AC, RAM है इनका Corsair Vengeance का LPX जिनका इन्होंने frequency mention नहीं कियो है, बट 8GB की 2 sticks है, SSG इनके पास WD Green 240GB, hard drive है इनके पास Seagate का 2TB का बारा कुड़ा, वही power supply की बात की जाए तो इनक 1070 Ti Mini, जो कि उन्हेंने replace किया, क्योंकि इन्हेंने पहला जो graphics card था, वो second hand लिया था, अभिशेक भाई से जाने की tech dream से, पर वो बरापर उनका चल नहीं रहा था, तो उन्हेंने service center लेके के, और service center से उनको 1070 Ti मिल या, क्योंकि 1070 का model उनके पास था नहीं, वही अगर monitor की बात कीजा तो इनके पास है Cosmic Byte Galactic, माउस इनके पास Red Dragon का M610, headphone इनका Red Gear का Cosmos 7.1, picker से इनके पास Zebronics का 2.1, और case इनका Antec का NX200, और साती में इन्हेंने जोंसबो का case fans का भी इस्तमाल किया हुआ है, अगर desk setup की बात की जाए तो इनका desk काफी neat and clean है, बट यार इन्हेंने setup को और चार्चान लगा सकते हो, वही अगर cable management की बात किया, तो cable management यार obviously बात है, आप improvement कर सकते थे cable management के अंदर, क्योंकि इनका 24 pin का cable वो थोड़ा उपर के, अगर slot से निकाल देते हैं, अंदर से थोड़ा और clean दिखता, तो ऐसे थोड़े बहुत silly mistakes है, जो कि ये improve कर सकते है बागे इनका setup काफी अच्छा, neat and clean है, और दमदार भी है, तो इसे के साथ आज की वीडियो की जो showcasing है, वो भी खतम होती है, लेकिन अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो इसे like और share करना, बिल्गुल में मत बूलना, तो अब मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के बाइ बाइ